Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे OFLOXACIN MEDICINE के बारे में और जानेंगे उसके बेसिक USE के बारे में। साथ ही हम करेंगे उसके डिटेल फार्माकोलॉजिकल स्टडी और जानेंगे कि ये मेडिसिन किस तरह से अपना काम करता है, उसके SIDE EFFECTS वगैरह क्या होते हैं, CONTRAINDICATIONS क्या होते हैं, तो सभी को जानते हैं डिटेल में ये वीडियो लेक्चर के अंदर। तो यहाँ पे आप जो टाइटल स्लाइड के अंदर जो देख रहे हैं तो OFLOXACIN जो है एक एंटीबायोटिक मेडिसिन है और ये जो है वो बहुत सारे अलग-अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए USE किया जाता है। तो जानते हैं डिटेल में उसके बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being 2.7 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series and video lecture PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करेंगे, आईफोन यूजर ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो OFLOXACIN जो मेडिसिन है वो एंटीबायोटिक मेडिसिन कहा जाता है और ये बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए USE किया जाता है। फार्माकोलॉजिकली हम देखें तो ये जो है वो मेडिकेशन फ्लोरोक्विनोलोन क्लास का मेडिकेशन कहा जाता है कि जिसको शॉर्ट में एफ क्यू जो है वो लिखा जाता है कि फ्लोरोक्विनोलोन्स, और काफ़ी पॉपुलर मेडिसिन है ये अलग-अलग जो एंटीबायोटिक होते हैं उसमें से। और ये फ्लोरोक्विनोलोन्स के अंदर फर्स्ट जनरेशन फ्लोरोक्विनोलोन कहा जाता है और बहुत सारे बैक्टीरिया के सामने उसकी एंटीबैक्टीरियल एक्शंस जो है वो देखने को मिलती है। और ये जो बैक्टीरिया की जो ग्रोथ होती है उसको अटकाता है और अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देता है। तो it work by stopping the growth of bacteria in person who taking it, कि जो भी लोग उसको लेते हैं तो उनके बॉडी के अंदर जो भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ होता है तो उसको क्योर करने में ये OFLOXACIN जो है वो हेल्प करता है। तो उसके बेसिक USE हम समझे तो कौन से अलग-अलग इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए OFLOXACIN USE किया जाता है। तो एक है न्यूमोनिया एंड लंग इन्फेक्शंस, कि जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट रिलेटेड जो इन्फेक्शंस होते हैं और उसमें भी लंग्स के अंदर जो इन्फेक्शंस फैलते हैं जैसे कि न्यूमोनिया वगैरह होता है, तो उसके इलाज में भी OFLOXACIN जो है वो USE किया जाता है। फिर स्किन रिलेटेड जो इन्फेक्शंस होते हैं उसमें भी OFLOXACIN USE की जाती है। फिर जो ब्लेडर का इन्फेक्शन होता है कि यूरिनरी ट्रैक्ट के अंदर जो ब्लेडर इन्फेक्शन के अंदर होता है कि यहाँ पे आप जो ये जो ब्लेडर देख रहे हैं, फिर ये यूरेटर का पोर्शन, तो ये जो ब्लेडर की वॉल आप देख रहे हैं, ओपनिंग ऑफ यूरेटर देख रहे हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो बैक्टीरिया है वो ये येलो कलर के डेवलप हुए हैं और ये यूरिनरी ट्रैक्ट जो है वो पूरा वहाँ पे इन्फेक्शन जो है वो फैला सकते हैं। तो ब्लेडर से जो है वो इन्फेक्शन यूरेटर, किडनी तक भी पहुँच सकता है।
तो इसका जो है वो प्रॉपर इलाज करना ज़रूरी है। तो ओफ्लॉक्सासिन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है कि जब ब्लेडर के इन्फेक्शंस होते हैं, फिर infections of a reproductive organs कि मेल और फीमेल दोनों के अंदर जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है उनके इन्फेक्शंस के अंदर भी USE किया जाता है OFLOX को। फिर जो प्रोस्टेट की जो हम बात करते हैं कि जो रिप्रोडक्टिव ग्लैंड है, प्रोस्टेट ग्लैंड जो कहा जाता है, उसके इन्फेक्शन के अंदर भी USE की जाती है। एंड जो यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस के अंदर भी ये मेडिसिन्स को प्रिस्क्राइब की जाती है। तो ये है उसके बेसिक यूजेस की कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस में ओफ्लॉक्सासिन USE किया जाता है। अब जानते हैं उसके अलग अलग डोजेस फॉर्म। तो ओफ्लॉक्सासिन जो है वो टैबलेट डोजेस फॉर्म में अवेलेबल है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि OFLOX-200 करके उसके काफ़ी फेमस ब्रांड है कि जो सिप्ला उसका मैन्युफैक्चर है। आप देख सकते हैं कि ओफ्लॉक्सासिन के टैबलेट 200 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ के अंदर। फिर ओफ्लॉक्सासिन के आई एंड ईयर ड्रॉप्स भी अवेलेबल है OFLOX करके, तो ये भी सिप्ला का ही और प्रोडक्ट है। ऐसे बहुत सारे अलग अलग फार्मा कंपनीज भी ओफ्लॉक्सासिन के आई एंड ईयर ड्रॉप्स बनाता है। उसी तरह से आप देख सकते हैं तो उसका पेरेंट्रल आईवी इन्फ्यूजन्स भी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो सिंगल DOSE कंटेनर रहता है और इंट्रावेनस USE के लिए ही होता है। तो ओफ्लॉक्सासिन का आपको इन्फ्यूज़न भी मिल जाएगा, मतलब कि टैबलेट डोजेस फॉर्म भी अवेलेबल है और पेरेंट्रल भी अवेलेबल है और ऑप्थेल्मिक डोजेस फॉर्म भी ओफ्लॉक्सासिन का अवेलेबल है। तो उसके हम आई ड्रॉप्स के बारे में समझे तो ओफ्लॉक्सासिन के जो आई ड्रॉप्स होते हैं वो कंजक्टिवाइटिस के ट्रीटमेंट के लिए प्रिस्क्राइब किए जाते हैं कि जिसको हम कहते हैं पिंक आई। यहाँ पे ये वाले डायग्राम के अंदर जो आप देख रहे हैं फर्स्ट वाले this one, तो ये है कंजक्टिवाइटिस की कंडीशन की जिसको हम कहते हैं पिंक आई। सेकंड जो है वो अल्सर्स ऑफ कॉर्निया। तो ये जो सेकंड डायग्राम के अंदर आप देख सकते हैं ये सब कंडीशंस की जब अल्सर जैसी कंडीशन फॉर्म होती है कॉर्निया के अंदर आंखों के, तो उस वक्त भी ओफ्लॉक्सासिन के जो ऑप्थेल्मिक आई ड्रॉप्स जो है, ऑप्थेल्मिक सॉल्यूशन जो है वो उसका USE किया जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑफ्लोस्टेट करके ऑप्थेल्मिक सॉल्यूशन की जो 10 एम एल के स्ट्रेंथ में है और ये मेडिकेशंस रहते हैं आर एक्स ओनली। तो अच्छे से ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट को या फिर आई स्पेशलिस्ट को दिखाने के बाद ये ओफ्लॉक्सासिन के आई ड्रॉप्स जो है वो USE किए जा सकते हैं कि conjunctivitis and ulcer of cornea के अंदर। तो ये हो गया ऑप्थेल्मिक USE ओफ्लॉक्सासिन का।
अब आपने जाना होगा कि ओफ्लॉक्सासिन जो है वो कॉम्बिनेशन में कई बार USE किया जाता है ऑर्निडाजोल के साथ। तो ओफ्लॉक्सासिन भी एंटीबायोटिक है, ऑर्निडाजोल भी एंटीबायोटिक है, तो दोनों का जो कॉम्बिनेशन है वो अलग अलग बैक्टीरियल एंड पैरासाइट के इन्फेक्शंस के अंदर USE किया जाता है। जैसे कि आ, किसी को एक्यूट डायरिया है तो उसके इलाज में यहाँ पे आप देखो रेनबैक्सी का ये जो प्रोडक्ट है ONOFF OZ करके, तो ये जो है वो एक्यूट डायरिया के ट्रीटमेंट में USE किया जाएगा, जिसके अंदर ओफ्लॉक्सासिन एंड ऑर्निडाजोल दोनों जो है वो प्रेजेंट है। कि ओफ्लॉक्सासिन जो है उसके अंदर है 200 मिलीग्राम के अंदर रहता है, और यहाँ पे आप देखो तो ऑर्निडाजोल की स्ट्रेंथ जो लिखी है वो है अराउंड 500 मिलीग्राम। तो ये जो कॉम्बिनेशन होता है वो एक्यूट डायरिया के ट्रीटमेंट के अंदर डिसेंट्री की जो पेट में मरोड़ आना जो हम कहते हैं उसके इलाज में USE किया जाता है। गायनेकोलॉजिकल इन्फेक्शंस के अंदर, lung infection and urinary tract के इन्फेक्शन के अंदर ये कॉम्बिनेशन जो है वो USE किया जाता है। अब हम जाने तो ओफ्लॉक्सासिन के जो इंजेक्शन है कि आईवी इंजेक्शंस जो आता है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 200 मिलीग्राम पर 100 ml के, ये जो 100 ml का आईवी इन्फ्यूज़न जो आप देख रहे हैं तो जिसके अंदर मेडिकेशन जो रहती है वो 200 मिलीग्राम जितना मेडिकेशन उसके अंदर रहता है, और ये स्लोली जो है वो पेशेंट को दिया जाता है। 60 मिनट तक ये बॉटल रहे उस तरह से ये लगाया जाता है every 12 hour. Treatment therapy usually minimum three days to maximum ten days से तीन से लेकर दस दिन तक पेशेंट की जो है वो ट्रीटमेंट चलती है, डिपेंड ऑन और इन्फेक्शन। तो ये होगा उसका इंजेक्शन का USE. आगे समझते हैं उसके डेली DOSE के बारे में। तो ओफ्लोक्सासिन के आप चाहे टैबलेट USE कर रहे हैं या फिर जो इन्फ्यूज़न USE कर रहे हैं इंट्रावेनस, तो जो लोडिंग स्टार्ट स्टार्टिंग DOSE होता है वो रहता है यूजुअली 200 से लेकर 400 milligram daily once a day, खासकर कि जो लोडिंग स्टार्टिंग DOSE जो है वो 200 से लेकर 400 मिलीग्राम के अंदर रहेगा। फिर जैसे ट्रीटमेंट स्टार्ट हो जाती है और जो मेंटेनेंस DOSE होता है वो रहेगा खासकर 100 मिलीग्राम से लेकर 200 मिलीग्राम पर डे। कि आप ये जो टैबलेट देख सकते हैं ओफ्लोक्सासिन 200 मिलीग्राम, तो ये जो है वो यूजुअली खासकर दिन में एक ही बार लेना जो है वो सही रहता है, खासकर कि जो उसका मेंटेनेंस DOSE रहता है। और ये जो है वो खासकर as per the direction of physician he use करना चाहिए, because self medication उसका करना डेंजरस हो सकता है, because ये एंटीबायोटिक मेडिकेशन से प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड ड्रग है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये आर एक्स ओनली मेडिकेशंस रहती है और साथ ही उसके अलग अलग जो SIDE EFFECTS भी होते हैं कि जो हम आगे समझेंगे, तो उसके कारण जो है वो प्रॉपर डायरेक्शन के साथ ही USE करना चाहिए अंडर the medical supervision. अब जानते हैं उसके MECHANISM के किस तरह से ये ओफ्लॉक्सासिन जो है वो काम करता है। तो ओफ्लॉक्सासिन जो क्या करता है, तो टोपोआइसोमरेज टू जो एंजाइम्स होते हैं उसकी एक्टिविटी को जो है वो इनहिबिट करता है, जिसके कारण जो भी बैक्टीरियाज होते हैं उनकी डेथ हो जाती है। तो ये होने का जो रीज़न है कि ये जो एंजाइम जो है वो ज़रूरी है, नेसेसरी है to separate the bacterial DNA, कि बैक्टीरिया का जो जेनेटिक मटेरियल है डीएनए, तो उसके सेपरेशन के लिए ये वाले एंजाइम का होना ज़रूरी है कि जिसको कहा जाता है टोपोआइसोमरेज टू। अब ओफ्लॉक्सासिन क्या करती है, ये एंजाइम की जो एक्टिविटी है उसको कंप्लीटली इनहिबिट कर देता है, जिसके कारण क्या हो जाता है, एंजाइम्स हो जाते हैं डिसेबल, और डिसेबल एंजाइम जो है वो आगे ये डीएनए के सेपरेशंस के प्रोसेस नहीं कर पाते। अब जेनेटिक मटेरियल जो है उसका सेपरेशन न होने के कारण आगे जो सेल है वो प्रॉपर डेवलप नहीं हो पाता और आगे जाके उसकी डेथ हो जाती है। तो उस तरह से जितने भी बैक्टीरियल सेल जो आपकी बॉडी के अंदर प्रेजेंट होते हैं वो धीरे धीरे जो है वो कम होते जाते हैं कि जैसे जैसे ये एंजाइम्स की एक्टिविटी को इनहिबिट करता है ये मेडिकेशंस, तो बैक्टीरिया की जो ग्रोथ है वो कम हो जाती है और एक समय कम्प्लीटली जो इन्फेक्शन है वो ट्रीट हो जाता है। तो ये हो गई उसकी MECHANISM. अब जानते हैं उसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट। तो नोजिया हो सकता है, उसके बाद वॉमिटिंग, डायरिया, स्टमक पेन होना, constipation, change in ability to taste the food, कि जब आप कुछ खाना खाते हैं तो उसका जो टेस्ट की जो एबिलिटी कि टेस्ट जो आप परख सकते हैं वो एबिलिटी जो है वो आपकी चेंज हो जाती है, कम हो जाती है। कई बार भूख कम हो जाती है कि जिसको हम कहते हैं लॉस ऑफ एपिटाइट। तो ये है कुछ उसके कॉमन साइड इफेक्ट। यहाँ पे आप खास ध्यान रखें, ओफ्लॉक्सासिन के ये कॉमन साइड इफेक्ट है, बट इसके कुछ ऐसे सीरियस SIDE EFFECTS भी है। तो अगर आप ये सीरियस साइड इफेक्ट आपको होती है तो तुरंत मेडिसिन लेना जो है वो स्टॉप करना चाहिए और तुरंत आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को कांटेक्ट करना चाहिए। तो stop taking medicine if you feel the following symptoms are as a side effect of ofloxacin. तो सबसे पहला सिम्टम जो है वो है फेंटिंग, कि जिसको कहा जाता है लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस, मतलब कि अचानक से चक्कर आके आप जो गिर पड़ते हैं, तो ये कंडीशन को हम कहते हैं फेंटिंग। तो कॉन्शियसनेस अचानक से चली जाती है और आप जो है वो गिर जाते हैं, ऐसी कंडीशन प्रोड्यूस होती है ये मेडिकेशंस लेने के बाद, तो तुरंत ओफ्लॉक्स को लेना बंद कर दे। सेकंड, आपको ऐसा फील होता है कि ब्रीथिंग करने में डिफ़िकल्टी हो रही है, स्वेलोविंग में डिफ़िकल्टी हो रही है, किस तरह से ब्रीथिंग आपके शॉर्ट हो रहे हैं, ब्रीथिंग में प्रॉब्लम हो रहा है, स्वेलिंग करने में प्रॉब्लम हो रही है आपको, तो स्वेलोविंग वगैरह में प्रॉब्लम होती है तो तुरंत ये मेडिसिन बंद कर दे। तीसरी कंडीशन आपको स्वेलिंग हो रही है, मतलब कि अब सूजन हो रही है। खास समझिए, स्वेलोविंग मतलब कि जो हम कुछ भी खाना खाते हैं, पानी पीते तो वो स्वेलो करते हैं, उसमें डिफिकल्टी हो रही है तो भी आपको ये नहीं लेना है। फिर स्वेलिंग मतलब कि सूजन हो जाती है। कहाँ पे सूजन होती है? तो आइज के ऊपर आपको सूजन देखने को मिलती है, आपके फेस ऊपर सूजन, माउथ, लिप्स का जो पोर्शन है, टंग मतलब कि आपकी जीभ का पोर्शन, थ्रॉट में आपको स्वेलिंग देखने को मिल रही है, आपके हैंड फीट मतलब कि हाथ पैर एंकल का जो पोर्शन है, लोअर लेग्स वगैरह पे समझो कि आपको सूजन देखने को मिलती है ओफ्लॉक्सासिन लेने के बाद, तो तुरंत लेना उसको बंद कर दे। And sudden pain in chest, stomach और बैक, बैक पेन जैसा आपको फील होता है, चेस्ट के अंदर पेन होता है, स्टमक पेन जैसा होता है, तो ऐसे कंडीशन में भी ओफ्लॉक्सासिन USE ना करें, because कुछ लोगों के अंदर ये सीरियस SIDE EFFECTS जो है वो देखने को मिलती है कि जब वो ओफ्लॉक्सासिन को USE करते हैं। तो सभी केसेस के अंदर ऐसा नहीं होता, बट समझो कि किसी को भी ऐसा फील होता है कि ओफ्लॉक्सासिन लेने के बाद ये कुछ SIDE EFFECTS उनके अंदर देखने को मिल रही है, तो तुरंत उसको बंद करें और उसके दूसरे जो अल्टरनेटिव एंटीबायोटिक होते हैं वो आप USE कर सकते हैं as per the direction of your physician और फार्मासिस्ट। अब जानते हैं उसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस कि कौन से लोगों को ये USE नहीं करनी है। तो अगर आपको डायरिया हुआ है एंड डायरिया होने का रीज़न है क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल बैक्टीरिया, तो ओफ्लॉक्सासिन को USE ना करें। सेकंड, आपको डायबिटीज़ है और साथ ही आपका ब्लड शुगर लेवल काफ़ी कम रहता है, तो भी आपको ओफ्लॉक्सासिन को अवॉइड करनी है। फिर low amount of potassium in the blood, ऐसे कंडीशन में भी अवॉइड करें। फिर लो सीजर थ्रेशोल्ड, कि आपको सीजर्स की कंडीशंस रहती है तो भी USE ना करें। लंग्स, किडनी या फिर हार्ट ट्रांसप्लांट किए हुए आप पेशेंट हैं, कि कुछ ऐसे लोग होते हैं कि जिसके अंदर हार्ट ट्रांसप्लांट किया होता है, किडनी या फिर लंग्स, तो वो लोग भी ओफ्लॉक्सासिन को USE ना करें। फिर जो पेरिफेरल न्यूरोपैथी के पेशेंट्स होते हैं, ऐसे कंडीशंस की जिसके अंदर जो न्यूरॉन्स होती है, नर्व्स होती है लेग्स के अंदर, वहाँ पे काफ़ी पेनफुल कंडीशंस आपको फील होती है, तो वो लोग भी ओफ्लॉक्सासिन USE ना करें। और सीवियर लिवर डिसीज वाले पेशेंट भी OFLOX को USE ना करें। तो ये थे उसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस। तो ये था हमारा special video lecture about the ofloxacin. तो PHARMAROCKS के जो लेक्चर्स नोट होते हैं वो PHARMAROCKS के ऐप ऊपर एक्सेस कर सकते हैं। तो डाउनलोड करें आप PHARMAROCKS की जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर पाओगे, as well as Apple iPhone app store से भी उसको डाउनलोड कर पाएंगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So thank you for watching. Join कर सकते हैं PHARMAROCKS ऐप को और एक्सेस करिए स्टडी मटेरियल।
Test series and a video lecture. तो Android user Android app download करें, आईफोन यूजर ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.